एटी थाउज़ेंड एक महीने में। बाद पीने के जो मदहोश हुआ तो जाना, उसने झांका था बड़े प्यार से पैमाने में।
अरे वाह, आज बड़े खुश नज़र आ रहे हो रमन।
भाई खुशी की तो बात ही है।
क्यों?
जानती हो लास्ट मंथ हमें कितना प्रॉफिट हुआ हमारे बिज़नेस में?
कितना?
एटी थाउज़ेंड से भी ज़्यादा।
सच?
और वो सब हुआ है?
जानती हूँ जानती हूँ, तुम्हारे दोस्त रोहित की वजह से।
अरे
यही कहना चाहते हो?
कैसा दोस्त, दुश्मन का हो दुश्मन। अब तो वो हमें ब्लैकमेल करने लगा है।
ब्लैकमेल?
हाँ।
मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझी रमन।
अरे तुम्हें याद है लास्ट टाइम ज्योतिषी ने मेरा हाथ देखकर क्या कहा था?
क्या कहा था?
यही कि जब तक रोहित हमारे पेरोल पर रहेगा हमारा प्रॉफिट बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा।
याद आया और साथ में ये भी तो कहा था कि जिस दिन रोहित तुम्हारे पेरोल से उतर गया तो तुम्हें लॉस होना शुरू हो जाएगा।
हाँ
सुनो, उस दिन रोहित भी तो वहाँ था।
भाई, यही तो हमारी बदनसीबी है कि रोहित वहाँ पर था और इस बात का उसे भी पता है और इसीलिए वो हमें ब्लैकमेल कर रहा है। कम वक्त रिजाइन करना चाहता है।
रमन, तुम्हें कनाडा में रहते इतने साल हो गए, लेकिन फिर भी इन ज्योतिषों की बातों पर तुम विश्वास करते हो।
तो क्या हुआ?
मुझे नहीं पता लग रहा तुम्हारा।
कैसे ना करूँ? याद है लास्ट टाइम जब रोहित रिजाइन करके चला गया था तो क्या हुआ था?
क्या हुआ था? तुम्हें लॉस हुआ था, यही कहना चाहते हो?
हाँ।
तभी तो तुम अपने घुटनों पर रेंगते उस लुच्चे कमीने को वापस बुलाकर लाए थे।
भाई घुटनों के रेंग, घुटनों पे रेंग के मत कहो, वो तो मेरी मजबूरी थी, बुलाना ही था।
हम्म, मजबूरी थी। तो तुम क्या कहना चाहते हो कि इस बार भी तुम उसे रोकने की कोशिश करोगे?
भाई चाहता तो हूँ, हमें तो अपना प्रॉफिट देखना है, बिज़नेस बढ़ाना है, और वो है लकी, इसीलिए तो मैंने उसे आज घर बुलाया है।
जैसे तुम्हारी मर्ज़ी वैसे करो, मुझे क्या। लगता है वो आ गया तुम्हारा लुच्चा कमीना। मैं जाकर देखती हूँ, तुम बैठो।
हम्म, लग, लगता तो है कुत्ता।
नीलम जी कैसी हैं?
ठीक है ठीक है।
आइए।
अरे भाई मैं तो तुम्हारी वेट कर रहा था।
आ गया मैं। ये लीजिए मेरा रेजिग्नेशन।
रेजिग्नेशन?
जी हाँ।
आखिर तुम चाहते क्या हो?
इतनी कम तनख्वाह, इतना हार्ड और बोरिंग काम, ये तो कोई गधा ही कर सकता है।
तुम अपने आप को क्या समझते हो?
गधा, मेरे को गधा समझे हो तुम? मेरे को गधा समझे हो? मेरे को गधा समझे हो तुम?
नहीं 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 भाई, नहीं, हम तो मज़ाक कर रहे थे। अरे भाई, आप तो हमारे मेहमान हैं, बैठिए।
बैठिए बैठिए भैया, मैं आपके लिए चाय लेकर आऊँ?
नहीं पूजा जी, ठीक है, चाहे तो मैं पीकर ही आया हूँ।
ठीक है।
अच्छा साल के सिक्सटी थाउज़ेंड डॉलर अब तुम्हें कम नज़र आने लगे हैं।
जी हाँ आप कमाते हैं लाखों, वो भी मेरी वजह से कि मैं आपकी पेरोल पर हूँ। और मुझे क्या देते हैं? साठ हज़ार, वो भी साल के।
हम्म तो तुम चाहते हो तुम्हारी तनख्वाह बढ़ा दी जाए तो सीधा कहो ना, इस रेजिग्नेशन की क्या ज़रूरत है? चलो, आज से हम तुम्हारी तनख्वाह बढ़ा देते हैं। साल के हंड्रेड थाउज़ेंड करते हैं, ठीक है?
क्या? तुम इसे साल के हंड्रेड थाउज़ेंड डॉलर्स दोगे?
प्लीज़ पूजा, मुझे बात करने दो।
ठीक है, मैं चुप हो जाती हूँ, मुझे क्या?
ठीक है?
ठीक है, पर इतना हार्ड और बोरिंग काम मैं तो नहीं कर सकता। मेरे को तो जाना ही है।
जाओ।
बोरिंग वर्क चलो भाई, हम तुम्हें बोर भी नहीं होने देंगे।
क्या मतलब?
ऐसा करते हैं, तुम्हारे ऑफ़िस में एक कलर टीवी लगवा देंगे, स्टीरियो सिस्टम लगा देंगे, जब चाहे टीवी वॉच करना, जब चाहे गाने सुनना। बोर तो तुम हो ही नहीं सकते।
वाह, आपके क्या कहने?
ओहो
ऑफ़िस में टीवी और स्टेरियो सिस्टम।
तो क्या हुआ?
क्यों? ऑफ़िस को क्लब बनाने का इरादा है क्या?
ओहो, पूजा प्लीज़, सब बिज़नेस की बातें हैं, करना पड़ता है। प्लीज़ चुप रहें आप।
बिज़नेस की बातें हैं।
ठीक है?
ठीक है, पर इतना हार्ड वर्क मैं नहीं कर सकता। मेरे को तो जाना ही है।
ओहो, अरे भाई, जहाँ हम तुम्हें इतना कुछ कर रहे हैं तुम्हारे लिए, हम तुम्हें कुछ लाइट वर्क दे देंगे।
लाइट वर्क मैं क्या करूँगा?
तुम, ऐसा होगा, तुम्हारे सेक्रेटरी सब पेपर वर्क तैयार करके तुम्हारे पास ले आया करेगी।
तो मैं क्या?
तुम सिर्फ़ सिग्नेचर किया करोगे अप्रूवल के लिए।
तुम्हारा मतलब मैं सारा दिन सिग्नेचर ही किया करूँगा।
हाँ कितना लाइट वर्क है।
खाक लाइट वर्क है।
क्यों?
सारा दिन सिग्नेचर कर करके मेरा हाथ नहीं टूट जाएगा।
सच भैया, बेचारा हाथ।
ओह,
आप क्यों सिग्नेचर करेंगे? हम सिग्नेचर करने के लिए किसी और को रख लेंगे।
प्लीज़ प्लीज़, आप अगर चुप रहें तो बेहतर होगा।
क्यों? क्या ख्याल है? मैं कौन सा ज़्यादा बोल रही हूँ?
हाँ मुझे पता है। आखिर रोहित, तुम चाहते क्या हो?
ऐसा करते हैं, आप मेरे सिग्नेचर की Rubber Stamp बनवा दो।
कैसा?
वाह।
Rubber stamp? वो किस लिए?
जहाँ उसे मेरे सिग्नेचर की ज़रूरत होगी, वो Rubber Stamp लगा दिया करेगी और मुझे ऑफ़िस में भी नहीं आना पड़ेगा।
और आप सारा दिन ऑफ़िस में बैठ के टीवी देखा करोगे, यही कहना चाहते हो?
ओहो। प्लीज़ पूजा, तुम्हें मैंने बोला है प्लीज़ चुप रहें। मैं बात तो कर रहा हूँ।
बार बार मुझे चुप होने को कहते रहते हो।
प्लीज़।
टीवी तो मेरे घर पर भी है तो मुझे ऑफ़िस आने की क्या ज़रूरत है?
ज़रूर होगा।
और मेरा नाम भी आपके पेरोल पर रहेगा।
हम्म खूब।
हे भगवान, इन लोगों की बातें सुन सुनकर तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा।
प्लीज़ प्लीज़। तुम ये चाहते हो तुम ऑफ़िस भी ना आओ और एवरी मंथ हम तुम्हारा पे चेक तुम्हारे घर भेज दिया करें।
रमन, एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगे?
अरे भाई, अगर बुरा मान भी लेंगे तो हम कर ही क्या सकते हैं?
भाई, तुम चेक भेजोगे, मैं घर से बैंक जाऊँगा, डिपॉजिट कराने।
तो क्या हुआ? ठीक है।
Lots of line up wastage of time. ऐसा नहीं हो सकता कि तुम वो चेक डायरेक्ट डिपॉजिट करा दिया करो।
डायरेक्ट डिपॉजिट
I don't believe this. तुम आखिर अपने आप को समझते क्या हो हाँ?
फिर
और तुम बड़े बिजनेसमैन बने बैठे हो।
हाँ बिजनेसमैन तो मैं हूँ।
बिजनेसमैन तो मैं हूँ, तभी तो उस पंडित के कहने के या ज्योतिषी के कहने पे इस पर हंड्रेड थाउज़ेंड डॉलर लुटाने की सोच रहे हो।
तुम्हें तुम्हें कुछ नहीं पता है बिज़नेस के बारे में। तुम्हें क्या पता है?
तुम्हें कुछ नहीं पता बिज़नेस के बारे में, बेकार बोलती जा रही हो।
तुम बेकार बोलती जा रही हो। तुम ये सोचो, ये तो ये मेरी मेरी मजबूरी है, मजबूरी।
ठीक है, तुम्हारी मर्ज़ी, जो जो कुछ करना है करो, मुझे क्या।
प्लीज़, मेरी मजबूरी है।